मा साहार पुन्य है या पाप? जानिये गरुड पुरान क्या कहता है? भक्तो मा साहार पुन्य है या पाप? आज इस संदर्ग में हम आपको एक कथा सुनाने जा रही हैं. यहा बात उन दिनों की है जब भगवान श्री कृष्ण अपने बालपन में थे. एक बार जब श्री कृष्ण एक पेड़ के नीचे बैठे बांसुरी बजा रहे थे उसी तरह एक हिरन दोड़ता चला आया और उनके पीछे जाकर छुप गया. वो हिरन बहुत ही घबराया हु भगवान श्री कृष्ण ने उसके सिर पर हाथ फेड़ते हुए कहा क्या हुआ तुम क्यों छुप रहे हो उसका पीछा करते हुए एक शिकारी भी वहां पहुचा और बोला यह मेरा शिकार है इसे मुझे दे दो इस पर मेरा अधिकार है तब भगवान श्री कृष्ण बोल हर जीवित जीव पर उसका खुद का अधिकार होता है ना कि किसी का तब भगवान श्री कृष्ण बोले किसी भी जीव को मार कर खाना पाप की श्रेणी में आता है क्या तुम पाप के भागी बनना चाहते हो मानसाहार पुण्य है या पाप क्या तुम धर्म को नहीं जानते तब भगवान शिकारी बोला मैं तुम्हारे जितना शिक्षित तो नहीं कि यह जानू की मानसाहार पुण्य है या पाप पर मैं यह जानता हूं कि जीव को मार कर खाना इसमें कोई हर्ज नहीं मानसाहार से तो एक तो वह जीव को जीव बंधन से मुक्त कर रहा है फिर क्यों मानसाहार से मना किया जाता है मानसाहारी होने को क्यों नहीं कहा जाता वैसे भी मैं इसको मारकर नीच योनी से मुक्ती दिला कर पुन्य ही कमा रहा हूँ फिर इस पर पाबंदी क्यों राजा लोग शिकार किया करते थे। ऐसे तमाम तर्ग देते हुए श्री कृष्ण से पूछा कि फिर क्यों ये मांसाहार गलत है और पाप की श्रेनी में आता है। आप ही बताएं मांसाहार पुन्य है या पाप। भगवान श्री कृष्ण समझ गए कि इसकी बुद्धी मांस खाने के कारण तामसिक हो गई है और उसने सोचने और समझने की बुद्धी भी खो दी है। फिर भगवान श्री कृष्ण बोले इस अंतहीन विशय पर पहले मैं कोई राय नहीं दूँगा। मेरी इस छोटी सी कथा सुनने के बाद तुम्ही उत्तर देना की मांसाहार पुन्य है या पाप और तुम्हें मांस खाना है या नहीं। वह शिकारी सोचने लगा कि इसमें मेरा तो कोई घाटा नहीं है इस कथा को मैं सुनी लेता हूं। मेरा मनोरंजन भी हो जाएगा और बाद में मुझे इसका मांस भी मिल जाएगा। तो भगवान श्री कृष्ण ने अपनी कथा आरंप की एक बार मगत में खाद्य संकट खड़ा हो गया तो अन्न का उत्पादन कम रहा राजा को चिंता हुई कि यदि इस समस्या का शीक्र निदान नहीं किया गया तो संग्रक्षित अनाज कोश भी खत्म हो जाएगा। और संकट भीशन हो जाएगा तो सम्राट ने अपनी राज्य सभा में पूछा देश की खाद्य समस्या को सुलजाने के लिए सबसे सस्ती वस्तु क्या है। मंत्रीगर सोच में पड़ गए। चावल, गेव, आलो इत्यादी पदार्थों को उगाने के लिए बहुत श्रम करना पड़ता है। वह तभी प्राप्थ होते हैं जब प्रकृती का प्रकोप नहों ऐसे में तो कुछ सस्ता हो ही नहीं सकता। तभी शिकार का शौक रखने वाले एक मंत्री ने सोचा कि यहीं उत्तम अफसर है। क्यों न अंधाधुंद शिकार के लिए राजा की अनुमती ले ली जाए। उसने सभा में कहा कि सबसे सस्ता खाद्य पदार्थ है मास। इसके लिए धन का खर्च भी नहीं है और पौश्टिक खाना भी मिलता है। सभी सामन्तों ने इस बात का समर्थन कर दिया लेकिन मगत के प्रधान मंत्री अभी भी चुप थे। समराट ने पूछा प्रधान मंत्री आप चुप क्यों है। आपने कोई अनुमोदन नहीं किया। आपका क्यामत है। प्रधान मंत्री ने कहा मैं यह नहीं मानता कि यह कथन सही है कि मास सबसे सस्ता पदार्थ है। फिर भी इस विशय पर मैं अपने विचार आपके सामने कल रखूंगा। प्रधान मंत्री उसी रात मानसाहार का प्रस्ताव रखने वाले सामंत के घर पहुँचे। सामंत ने इतनी देर रात प्रधान मंत्री को अपने घर आया देखा तो वह घबरा गया। किसी अनिष्ट की आशंता से वह काम गया। प्रधान मंत्री ने कहा संध्या को महाराज बीमार हो गए। उनकी हालत बहुत ही खराब है। राज वैध्य ने कहा है कि किसी शक्तिशाली देह का दो तोला मास मिल जाए तो राजा के प्राण बचाए जा सकते हैं। आप महाराज के सबसे विश्वास पात्र हैं। इसलिए आपसे योग्य कौन होगा। इसके लिए आप जो भी मूल्य लेना चाहें ले सकते हैं। आप कहे तो इस काम के लिए मैं आपको एक लाख स्वर्ण मुद्राएं भी दे सकता हूं। एक बड़ी जागीर भी आप मांग सकते हैं। बस आप अपनी इच्छा कहें। मैं कटार से आपके हृदय को चीर कर बस दो तोला मास निकाल लूँगा। यह सुनकर सामंत के चहरे का रंग फीका पड़ गया। वह सोचने लगा जब जीवन ही नहीं रहेगा तो लाख स्वर्ण मुद्राओं से मैं क्या करूंगा और बड़ी जागीर भी किस काम आएगी। वह जटपट अंदर भागा और अपनी तिजोरी से एक लाख स्वर्ण मुद्राएं लेकर आया। मुद्राएं देकर उसने प्रधान मंत्री के पैर पकड़ लिये। और गिरगिराते हुए बोला श्रीमंथ मैं आपकी एक लाख मुद्राओं में अपनी एक लाख मुद्रा और मिलाता हूं। इस पैसे से आप किसी और सामंत के हृदय का मास खरीद लेकिन तु मुझे जाने दे यहाँ बात किसी और को पता न चले। मैं आपसे आग्रह करता हूं। प्रधान मंत्री जी यहाँ सब समझ चुके थे। वह उसे थोड़ी और मानसिक पीड़ा देना चाहते थे। प्रधान मंत्री ने आगे कहा सामंत आप शरीर से बलिष्ट है। आपकी कद काठी महराज से मिलती जुलती है। इसलिए राज वैध्य ने खास तौर पर आप ही का नाम लिया है। आपके दान से हमारे अच्छे राजा की जिन्दगी बच सकती है। आप कहे तो मैं आपको प्रधान मंत्री का पद देने को तयार हूँ। और खुद आपका कर्मचारी बन कर रहूंगा। पर प्रजा से हमारे राजा न छीने। सामंत तो फंस्ता हुआ दिख रहा था। उसमें शरीर पर अंग वस्त्र रखकर अपने जूते भी पहन लिये। जैसे ही वह वहां से भागने वाला था वह तुरंत प्रधान मंत्री के पैरों में लेट गया। उसमें याचना की की प्रधान मंत्री मैं इसके योग्यन नहीं हूँ। जब प्राण ही नहीं रहेंगे तो प्रधान मंत्री पत का या राजा का सिंहासन भी मिल जाए तो मैं उसका क्या करूंगा। आप चाहें तो मेरा सब कुछ ले ले पर मेरे प्राण ना ले। मैं अपना ये भवन और सारा धन आपको सौपता हूँ। रातों रात राज्य से निकल जाऊंगा। इतना कहकर वह अपने घोड़े की और भागा और जैसे ही अपना घोड़ा गठने लगा आवाज आई अभी अभी अपने पीछे गए तुम अपने परिवार को भी छोड़े जा रहे हो। सामन बोला मेरे प्राण से प्रिय कुछ भी नहीं है। जब जीवन ही न रहेगा तो कुटुम का क्या करूँगा। जीवन रहा तो ऐसे ही सुखी रह लूँगा। इतना कहकर घोड़े पर छलांग लगा कर बैठ भी गया। वह अभी चलने को ही था कि प्रदान मंत्री ने घोड़े की साक पकड़ ली वह सामन से बोला, भागने की जरूरत नहीं है, आप आराम से घर पर ही रहो। मैं किसी और का प्रयास करता हूं। यह कहकर प्रधानमंत्री वहां से चले गए। प्रधानमंत्री के वहां से जाने पर सामंत के अंदर कुछ जान तो आई परंतु बैचेनी बनी रही। उसकी नीन्द खराब हो चुकी थी मुद्राएं। लेकर प्रधानमंत्री बारी-बारी से सभी सामंतों के घर पहुँचे और सभी से राजा के लिए खृदय का दो तोला मास मांगा परंतु कोई भी राजी न हुआ। सब ने अपने बचाव के लिए प्रधानमंत्री को लाख और पांच लाख मुद्राएं तक दे दी। इस प्रकार प्रधानमंत्री ने एक ही रात में करोडो स्वर्ण मुद्राएं जमा कर ली फिर सुबह होने से पहले ही अपने महल में पहुँच गया। अगले ही दिन राज सभा में सभी सामन समय से पहले ही पहुँच गये। सभी यह जानना चाहते थे कि राजा स्वस्थ है कि नहीं लेकिन कोई भी किसी से भेद नहीं खोलता था। सबको राज वैध्य की तलाश थी। उनसे ही उन्हें कुछ सूचना मिल सकती थी। प्रधान मंत्री ने सैनिकों को आग्या दे रखी थी कि जब तक महाराज राज सभा में न आये किसी भी सामन को भी महल से बाहर जाने की आग्या नहीं है। राजा सभा में अपनी चिर परिचित गती में आये और अपने सिंहासन पर आकर बैठे। सभी सामन्तों ने देखा कहीं से भी राजा उन्हें अस्वस्त नहीं लगे। उन्हें तो कुछ हुआ ही न था प्रधान मंत्री ने उनसे जूट बोला। हर सामन्त के मन में यहीं विचार चल रहा था। पर कोई भी किसी और को कुछ भी न बोल रहा था। दो तोले मास के लिए इतनी धनराशी जुटाई है पर मास न मिला। अपनी जान बचाने के लिए सामन्तों ने यह मुध्राएं दी है। अब आप यह विचार कीजिए मास कितना सस्ता है। राजा को बात समझ में आ गई। उन्होंने प्रजा को अतिरिक परिश्रम करने का निवेदन किया। और राजा के अनाज भंडार में से अनाज निकाल कर श्रमिकों को दिया गया। उन्होंने पौश्टिक सबजियों की खेती का तुरंत आदेश दिया। वह एक करोड स्वर्ण मुद्राएं इसी काले के लिए और श्रमिकों के कल्यान के लिए खर्ज की गई। ऐसे साग सबजी तेजी से उगी जिस्ते प्रजा का कल्यान भी हुआ और पौश्टिकता भी मि इस प्रकार राज्य से खाग्य संकट दूर हुआ। तो मित्रों, जीवन का यह मूल्य भगवान श्री कृष्ण हमें इस कथा के जरिये समझाना चाहते हैं। कि हम यह न भूले कि जिस तरह हमें अपनी जान प्यारी है, उसी तरह सभी जीवों को अपनी जान प्रिय होती है अपने दिल से जानिये पराये दिल का हाल। यदि संसार के संबंधों से मुक्त करने का तर्क सही है, यदि जीव हत्या जीव को संसार बंधन से मुक्त करने का तरीका है, तो अत्याचारी द्वारा किया गया नरसंहार भी मान्य है। वह भी यह तर्क दे सकते हैं, कि वह लो संघर्ष नहीं करता आपसे भागता नहीं। जो आपके सामने असाय हो जाता है उसे प्राण गमवाने पड़ते हैं। जिन जीवों को मार कर आप खा रही हैं, उन्हें तो प्राण बचाने का अवसर भी नहीं मिलता। बरबरता सिर्फ वही नहीं है, जहां सिर्फ मानव का रख बहता है। बरबरता उसे भी कही जाती है, जहां स्वार्थ के लिए किसी जीव की हत्या कर दी जाए। हम अन्ग समय में जिन्दगी भर के पापों के लिए जिन्दगी भर सुकर्म करने की कोशिश करते हैं, परंदु हम यह भूल जाते हैं, कि जब वह जीव हमारे लिए काटा गया और हमारे लिए तडपा, उसका श्राप हमें इस जीवन में ही नहीं, बलकि अगले जीवन तक न विपूर्ण हो गया और उसे ज्ञान की प्राप्ती हो गई, और वह जान गया कि महांता जीवन लेने में नहीं, बलकि जीवन देने में है, शिकारी भगवान के आगे हाथ जोड़ कर वहां से चला गया और उसने कसम खाली कि वहां अपने संपूर्ण जीवन में किसी को भी कभी चोट नहीं पहुँचाएगा तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी यह कहानी कमेंट जरूर कीजिएगा